हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। तो आज बहुत मजबूर होकर ये वीडियो को बनाना पड़ रहा है, क्योंकि थंबनेल आप लोग देख ही लिए, उस थंबनेल के बिल्कुल आधारित बिल्कुल सत्य बातें हैं, उसी आधारित पे सोचे आप लोग को वीडियो बना दें, जो कि अभी हम फिलहाल बहुत टेंशन और तनाव में चल रहे हैं। इतना टेंशन और तनाव में नहीं रहा करते थे यार, लेकिन पता नहीं जब से ये Raja Vlog जो है अपने माँ बाप को घर से घर में छोड़कर भाग गया और उसकी बाद में उसकी माँ बाप की और बहनों की जो सोशल मीडिया पे सारे इज्जत का नीलामी कर दिया, उसके बाद हम उसके विरोध एक्शन लिए। और एक्शन लेना मजबूरी था मेरा दोस्त। आ, मेरे जगह पे आप भी होते तो आप भी एक्शन लेते, इसलिए कि वो अपनी माँ बाप को सिर्फ गालियाँ नहीं दे रहा था, वो सोशल मीडिया पर आकर भारत की आने हमारे हमारे देश की माँ बहनों की गालियाँ दे रहा था। वो अपने घर में गाली देना, उससे हमें क्या मतलब, या उसके बगल वाले से तो मतलब ही नहीं रहेगा, तो हमें उससे क्या मतलब रहेगा, अपने घर में गाली दे रहा है दो। लेकिन वो सोशल मीडिया पे जब आकर माँ बहन को गालियाँ देने लगा, तब जाकर हम सोशल मीडिया पे उसकी माँ बाप से मिले और आप लोगों को दिखाने की कोशिश की है। देखे भी आप लोग किस तरह से है, लेकिन क्या सच्चाई क्या गलत है तो आप लोग अच्छे तरह से समझदार व्यक्ति हो, आप लोग अच्छे से निर्णय भी ले सकते हैं कि किसमें क्या सच्चाई है किसमें क्या गलत है। वो जब ये बातें सारे बातें हम जब वीडियो पे दिखाने लगे सोशल मीडिया पे, राजा को लगा पिनपिनी, राजा को लगा मिर्ची। उसके बाद वो क्या किया, अब देखा कि राजा डायरेक्ट हमसे तो बात कर नहीं सकता है, उसकी तो हिम्मत नहीं, उसकी तो औकात नहीं कि हमसे बात करेगा। वो क्या किया, अपने दोस्तों से फोन करवाना शुरू किया। वो कल आया था मेरे पास फोन, जो कि हम पूरे दिन भर तनाव में रहे इस बात से। हालांकि हम सोचता रहे कि वो इस तरह के हिम्मत उसके कैसे हुआ कि मेरे मे, मेरे पास कॉल करवाकर वो हमको धमकी दिलवा रहा है, जबकि वो जानता है कि जिस दिन हम चाह लेंगे ना, उस दिन राजा को बोलती बंद हो जाएगा। भले वो सोशल मीडिया पे वायरल है, लेकिन सच्चाई वो जानता है मेरा भी, और हम भी उसकी सच्चाई जानते हैं कि वो क्या है। लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। चलो राजा, तुम वीडियो अगर देख भी रहा है तो हम ऐसा भी कुछ नहीं करेंगे। हम सिर्फ इंतजार करें तुम्हारा कि तुम आगे बढ़ो, पीछे से हम चल दूंगा। तुम आगे बढ़कर एक एक्शन लेगा ना, तो हम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहते तुम्हारे आगे दो एक्शन लेने के लिए हम तैयार हैं। लेकिन तुम पहले तो लो। जैसे आज ने तुम पहला एक्शन ले लिया ना कि अपने दोस्तों से हमारे पास फोन करवा के हमें गालियां दिलवा रहा है, अरे वाह, औकात है तुम्हारा, तो आजा सामने सामने लड़ ले, आजा सामने सामने बातें कर ले। नहीं है औकात, हम जानते हैं कि तुम्हारा औकात नहीं है, तुम्हारी औकात क्या है हम जानते हैं यार, इसलिए तुम मेरे सामने आकर बात नहीं कर सकता है और हमसे लड़ नहीं सकता। तो अपने दोस्तों से गालियां दिलवा रहा है ना, तो बता देते हैं राजा, अगर दोस्तों से गालियां दिलवाते हो ना, उस पर भी मैं एक्शन ले सकता हूँ यार, लेकिन नहीं लिया। पहली चांस भगवान भी माफ़ करते हैं, इसलिए मैंने माफ़ किया।
अगर आज के बाद ऐसा मेरे पास कॉल आया या आपके नाम पे मेरे पास कोई कॉल करके मुझे कुछ बातें बोला तो समझ जाना मैं सारा दोस्त आपका ही दूंगा, क्योंकि मेरे नाम आपके नाम लेकर के हमें बातें बोल रहा है। उसका कॉल आया क्या, वो डायरेक्ट बोलता है, कॉल किया मैं मेरा इंस्टा आईडी पे, वो उसका फेक आईडी था। वो बता रहे हैं, हम पूरी डिटेल्स पूरी कहानी बता रहे हैं, आप वीडियो पे बने रहिए और देखिए कि किस तरह से राजा का क्या है, वो कैसे करता है। हमारे साथ जब कर रहा है तो ऑडियंस के साथ भी ऐसा करता होगा वो। तो उसका कॉल आया और बगल में हमें पूरी विश्वास था कि राजा था वहाँ पे, क्योंकि अगर आप बात कर रहे हैं, आप बगल से कोई बोले तो उसकी आवाज़ हल्का सा भी भनक आता है फ़ोन पे, तो उसी तरह से आ रहा था। हम उसको बोले भी कि अगर औकात है उसको तो बगल से जो आपको समझा रहा है ना उसको दो फ़ोन और बात करे हमसे, क्यों डर रहा है, क्यों छुप रहा है, क्यों मुँह छुपा रहा है हमसे। लेकिन वो नहीं आया सामने, नहीं बातें किया हमसे। तो बोला क्या डायरेक्ट, आप अरविंद चौरसिया बोल रहे हैं? हम के हाँ जी हम अरविंद चौरसिया बोल रहे हैं। तो बोल आप अपने आप को सुधार लो और सुधर जाओ। हमको तो लगा यार कहाँ हम गलती कर गए जो हमें बोल रहा है सुधर जाओ सुधार लो। तो हम बोले भाई आप बोल कौन रहे हो? तो बोला हम कोई भी बोले उससे मतलब मत रखो, बस हम जो बोले वो काम करो। फिर हम चुप हो गए। को लगा यार काहे ऐसे कौन ऐसी तरह के हमसे बातें कर सकता है। सोचने लगे कि हो सकता है कोई मेरा नज़दीकी फ्रेंड तो नहीं बोल रहा है, कभी कभी होता है जो बचपन का दोस्त होता है इस तरह से बातें करता है, तो हमें ऐसा लगा। लेकिन वो फिर बोला क्या तुम जो है राजा के घर पे जाकर राजा की माँ बाप को हेल्प कर रहा है, इस काम को तुम छोड़ दो। उस समय से तो हमें गुस्सा ही आ गया यार, क्या रे इसका मतलब है कि राजा फोन करवा रहा है, राजा से राजा ये इस तरह से हमें ड्रामा करवा रहा है। हम बोले भाई राजा की माँ को हम हेल्प करेंगे, तुम आप लोग जो बोलना है बोल लो, और उसके बाद जब तक कि राजा माँ बाप को छोड़ दिया जब तक कि हमारा हेल्प उसके साथ रहेगा। अब आप ही बताओ, क्या किसी गरीब को हेल्प करना गलत बात है, या किसी मजबूर माँ बाप को हेल्प करना गलत है, या किसी बूढ़े इंसान को गलत हेल्प करना गलत है? अगर आप लोग की नज़रों में लग रहा है कि हाँ ऐसे लोगों को, गरीब या बूढ़े बाप माँ बाप को या बूढ़े इंसान को हेल्प करना गलत है, तो आप लोग बताओ, फिर आज से हम हेल्प करना बंद कर देंगे। अगर ऐसे लग रहा है कि हाँ अगर ये लोग को हेल्प करना गलत बात है तो छोड़ देंगे। तो इस तरह का जो राजा कर रहा है कि उसकी माँ बाप को हेल्प कर रहे हैं, उसके लिए हमें धमकी दिला रहा है और गालियां दिलवा रहा है। यार देखो, ये गालियां सुनने की आदत राजा को है, हमें नहीं। क्योंकि राजा की आप आईडी पे देखे होंगे कमेंट में 95% लोग गालियां ही देता है, उसको गालियां सुनने की आदत पड़ गया है। लेकिन यार हमें इस चीज़ को आदत नहीं है गालियां सुनने का, और हमें कोई गालियां दे दे ये अच्छी बात भी नहीं।
तो इसके लिए हम एक्शन लिए भी उसकी आईडी पर, जो जिस आईडी से नंबर आया मेरे पास कॉल, उस आईडी को हमने अपने विभाग में रिलेटेड हम जानकारी दे दी तुरंत में आवेदन लिखकर कि मेरे साथ इस तरह की धमकी भरी बातें आ रही है और हम अभी ड्यूटी में तैनात हैं, जिससे कि हमें मानसिक तनाव हो रही है और मानसिक तनाव में आकर के हमसे थोड़ी सी डिस्टर्ब हो रही है, मेरा ब्रेन, दिमाग डिस्टर्ब हो रहा है। इस तरह से करके हम आवेदन दिया और मेरा ऑफिशियल तुरंत एक्शन लिया। एक्शन लेने के बाद हमें रिप्लाई आया कि वो आईडी का वेरिफिकेशन वेरीफाई नहीं है, वो आईडी वो फेक आईडी है। अगर इसी तरह का किसी तरह से फिर अगर आपको कॉल या मैसेज आए उसके बाद तुरंत इन्फॉर्मेशन दीजिएगा। तो बस उसी का कॉल का और मैसेज का इंतजार करें कि हो सके वो फिर से गलती दोबारा करे ताकि उसे हम चंगुल में लें। लेकिन चलो कोई बात नहीं, एक बार तो हम माफ़ करेंगे उसे। एक बार जैसे में कि पहली गलती भगवान भी माफ़ करते हैं, इस तरह से हमने पहली गलती उसे माफ़ करेंगे। लेकिन अगर दोबारा इस तरह की गलती करे और अपने दोस्तों से या चाहे खुद होकर गालियां दे हमें, ये बर्दाश्त नहीं करेंगे हम। भाई गालियां सुन नहीं सकते हैं इसलिए कि हम गलत नहीं किए हैं और गलत करते भी नहीं हैं। जिस समय गलत करेंगे उस समय तुम गालियां दो, बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन जब गलत नहीं तो फिर गालियां क्यों और बातें क्यों। तो इसी तरह की धमकी बहुत सारी बातें दिया कि आप तुम देख लेना, तुम्हारा नौकरी खा जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, बहुत तरह तरह की बातें हुई। बस हम सुनते रहे क्योंकि हमें फालतू अंड संड बोलने की आदत है नहीं, जो कि हम उसके साथ बोले, बदतमीजी करे। बदतमीजी करने आता नहीं हमें भाई कि हम बदतमीजी उसके साथ करें। बस उसके बातें सुन करके फिर कट कर दिए फ़ोन। और थोड़ी देर घंटों भर हम सोचते रहे इस बात को। डिप्रेशन में तो जरूर आए कि यार इस तरह से हमें कोई बंदा बोल के चला गया और मुझसे कुछ कर नहीं पाए। डिप्रेशन में थे। ऐसी डिप्रेशन में आकर हम अपने ऑफिशियल में जानकारी दे दी और बातें की। और इस बात को हम शेयर उनकी माँ से भी किए, राजा की माँ से भी शेयर किए कि भाई हम कैसे आपकी हेल्प करूं, जो कि आपका बेटा, आपका पैदा किया हुआ बेटा, जब हम आपको हेल्प कर रहे हैं वो हमें धमकी दिलवा रहा है, अब हम कैसे आपको हेल्प कर पाऊं। वो बेचारी पूरा एकदम मजबूर होकर रोने लगे, बात करने लगे कि बेटा उसकी बात तो छोड़ दो, हमारा अभी ज़रूरी है आपकी, और हमें हेल्प करो, हमें वहाँ तक पहुँचाओ जहाँ तक कि मेरी इंसाफ दिलाओ किसी तरह से। फिर भी हम सोचे चलो कोई बात नहीं, राजा बोल रहा है बोलने दो, उसके सामने आकर तो हिम्मत, अगर जिस समय हिम्मत हो जाएगी सामने आकर बोलने का, उस समय सोचेंगे हेल्प करें या नहीं करें। लेकिन फिलहाल ये निर्णय आपके ऊपर है, आप सभी ऑडियंस के ऊपर है कि अब हम क्या करें। क्या उस राजा की माँ बाप को इंसाफ दिलाएं या उस राजा की माँ बाप को उसी रास्ते पे छोड़ दे जिस रास्ते पे वो चल रही है, जिस दोनों जिस दोनों के बीच में लड़ाई झगड़ा चले उसी लड़ाई झगड़े में छोड़ दें, उसी नर्क में छोड़ दें, या उस नर्क से निकालकर उसे इंसाफ दिलाएं। ये आप लोग का निर्णय है। आप लोग कमेंट्स करके जरूर बताइएगा क्या इस पे हम करें तो क्या करें।
उसके बाद राजा से तो सिमट लेंगे हम, लिपट लेंगे हम, चलो कोई बात नहीं। आप राजा के लिए आप लोग उतना टेंशन नहीं लीजिएगा कि राजा हमें गालियां दे दिया, हमें बातें कह गया, उसके लिए हम सिमट लेंगे उससे। बस आप लोग से यही निर्णय लेना चाहते हैं क्या हम करें अब क्या, क्योंकि थोड़ी बहुत हमें डिस्टर्ब हो गया और हम सोचने लगे कि अब हम करें क्या, कौन सी रास्ता निकाले। सोचने से मजबूर हैं और समझ में नहीं आ रही है। इसके लिए आप लोग बताइए एक बार ज़रूर प्लीज़, आप लोग से रिक्वेस्ट रहेगा कि अब हम करें तो क्या करें। और बाकी ये इन्फॉर्मेशन देना हमें बहुत ज़रूरी समझे आप लोगों को, क्योंकि आप लोग आप मेरा ब्लॉग को भी देखते हैं और उसके बाद राजा के रिलेटेड वीडियो भी सारे देखते हैं, तो सोचे कि चलो हमारे साथ जो घटना घटा और जिस तरह से बातें किया, ये जानकारी हम आप लोग को ज़रूर दे दें। इसीलिए आप लोग को ये वीडियो भरी हम बता करके आप लोग को जानकारी दे दिए। तो चलिए कोई बात नहीं, जो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग तक पहुंचे, राजा का सारे ऑडियंस तक पहुंचे और देखे, उसके बाद उसकी जानकारी होवे ऑडियंस को, राजा की ऑडियंस जो है उनकी जानकारी होवे कि राजा किस तरह का आदमी है और कितना हद तक गिर सकता है। वो तो सारा लोग जान ही गए, अपने माँ बाप को और बहन को जब गालियां दे रहा है तो जान ही गया कितना हद तक गिरा हुआ। लेकिन अब ये भी जान ले कि उसकी माँ बाप को हेल्प करने के लिए जो निकला लड़का, उसे भी अब गालियां देना और दूसरे से गालियां सुनवाने का कोशिश कर रहा है, करवा रहा है। तो ये सारे ऑडियंस जाने कि हाँ उसकी सच्चाई क्या, उसकी हकीकत क्या, उसकी कहाँ तक वो गिर सकता है। तो बस इस वीडियो में यही। और वीडियो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब प्यार कीजिएगा, सपोर्ट दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो और अगले ब्लॉग में। जय हिंद, जय भारत।